How are you all doing? I hope आप सब अच्छे से हो। मेरा नाम अंकिता लाल है और मैं आप लोगों को NCERT Biology पढ़ा रही हूँ। अब तो ये आप लोग जान चुके हैं। हम क्लास सेवन की NCERT के दूसरे चैप्टर पे हैं, which is nutrition in animals. तो पहला हमने देखा था न्यूट्रिशन इन प्लांट्स, ये है न्यूट्रिशन इन एनिमल्स। आप लोगों को अपनी NCERT की बुक खोल के रखनी है, अपने नोट्स बनाने की कोशिश करनी है और ध्यान से सुनना है। ये हमारा, यही हमारा एक फॉर्मूला है जिस पे हम लोग यहाँ चलते हैं, राइट। और आप लोग अच्छे से इस क्लास को सुने और इंटरैक्टिव रखें कमेंट सेक्शन को, जो भी मैं क्वेश्चंस पूछूं उसके आंसर करें। और आप लोग कर रहे हैं, मैंने देखा है, बट थोड़ा और करें, लाइक करें, थोड़ा शेयर भी करें, ताकि हम लोगों के भी इस फ्री इनिशिएटिव को थोड़ा सा बूस्ट मिले, मोरल सपोर्ट मिले। तो without wasting our time start करते हैं, ठीक है। चलो, तो हमारा चैप्टर है न्यूट्रिशन इन एनिमल्स। अगर हम न्यूट्रिशन इन एनिमल्स की बात करें तो हम पहले ही न्यूट्रिएंट्स के बारे में देख चुके हैं। हमने देखा है कि कुछ न्यूट्रिएंट्स चाहिए होती हैं फॉर एनर्जी, तो वो न्यूट्रिएंट्स के क्या नाम थे, हमने कल भी किया था। Yes, carbohydrate, protein, fats and vitamins. तो अगर हम लोग एनिमल न्यूट्रिशन की बात करें तो animal nutrition include nutrient requirement and mode of food and its utilization. जब भी न्यूट्रिशन की बात करते हैं तो खाना लेना, mode of intake of food और फिर उसका उपयोग, यूटिलाइजेशन, किसके द्वारा, हमारे शरीर के द्वारा, बॉडी के द्वारा। So animal nutrition includes nutrient requirement, mode of intake and utilization. तो इस तरह से हम डिफाइन करेंगे न्यूट्रिशन को, ठीक है। उसके बाद जो कंपोनेंट ऑफ फूड हम लोग लेते हैं, हमने देख लिया था वो कौन से थे, हमने उसके बारे में बात कर ली थी, तो दोबारा बात नहीं करेंगे। बट क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होता है, कोई भी खाना ना एक कॉम्प्लेक्स फूड सब्सटेंस होता है, उसको ना सिंपल पार्ट में तोड़ना पड़ता है, तब जाके एनर्जी मिलती है। तो ये जो सिंपल पार्ट में ब्रेक डाउन का प्रोसेस है, the breakdown of complex component of food into a substance, इसको हम लोग डाइजेशन कहते हैं। तो इससे हम लोग डाइजेशन पढ़ेंगे। तो डाइजेशन एक बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, आप लोगों को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा, आप लोगों को पढ़ने में भी अच्छा लगेगा। बस आप लोगों को इमेजिन करना है और हम फोटोग्राफ्स के थ्रू अपनी बॉडी ही पढ़ रहे हैं, तो जब अपनी बॉडी पढ़ते हैं ना तो और ज़्यादा इंटरेस्ट आता है। तो हम लोग बढ़िया से इमेजिन करके और देखकर पिक्चर्स को पढ़ेंगे, काफ़ी अच्छा सेशन करेंगे हम लोग। तो ये कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस जैसा आप देख लें, इसको हमने तोड़ दिया, सिंपल कर दिया, तो ये डाइजेशन के थ्रू हो रहा था। अब अलग-अलग तरीके हैं फूड को इनटेक करने की। जैसे अगर बीज और हमिंग बर्ड की बात करी जाए, चलो हम इसको डिटेल में देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। ओके, चलिए। तो सबसे पहले न्यूट्रिशन इन एनिमल जानने से पहले हम देखते हैं एनिमल्स होते क्या। हमने कल प्लांट का डेफिनेशन देखा था, आज हम एनिमल्स देखेंगे। तो animals are multi cellular eukaryotic organism. Eukaryotic कल ही मैंने आप लोगों के साथ आ, ये किया था डिटेल। यू का मतलब होता है ट्रू, मतलब सच्चा, और कैरियन का मतलब होता है न्यूक्लियस, सच्चा न्यूक्लियस। और सच्चे न्यूक्लियस का मतलब उसके ऊपर मेम्ब्रेन हो। कल मैंने डिस्कस करा था आप लोगों से, है ना, फिर भी मैं एक बार फिर से आप लोगों के लिए रिपीट कर देती हूँ। और ये कौन से किंगडम से बिलोंग करते हैं? ये किंगडम एनिमेलिया से बिलोंग करते हैं, ठीक है। मल्टी सेलुलर होते हैं, मल्टी माने मेनी और सेल्यूलर माने सेल, यानी बहुत सारे सेल से मिलकर बने होते हैं, इसीलिए इनको मल्टी सेलुलर कह रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो ये लोग मल्टी सेलुलर हो जाते हैं एनिमल्स, बहुत सारे सेल से बने थे। एंड यूकैरियोटिक तो हम कल ही बात कर चुके हैं। ये अलग अलग एनिमल्स की पिक्चर है आप लोगों के सामने। स्क्विरल एक एनिमल है। अच्छा, अगर मैं आप लोगों से पूछती हूँ कि एनिमल जब भी सोचते हो आपके दिमाग में क्या आता है? आ, किसी के दिमाग में शेर आ रहा होगा, किसी के दिमाग में बकरी, किसी के दिमाग में हाथी जैसे यहाँ दिख रहा आ रहा होगा। मेरे सबसे पहले दिमाग में आता है ह्यूमंस, क्योंकि human being is also part of kingdom Animalia. मैंने कहा था ना एक किंगडम होता है, उस किंगडम के अंदर क्लासिफिकेशन है किंगडम बेसिकली, ठीक है। एक साम्राज्य मान लो, जैसे होता था ना साम्राज्य, साम्राज्य क्लासीफाई करते थे, ये राजपूती साम्राज्य, ये वैसे एनिमल एनिमेलिया भी एक साम्राज्य किंगडम है, उसके अंदर बहुत तरह की क्लास ऑर्डर ये सब आता है और अलग अलग एनिमल्स होते हैं। और हमने टाइप्स ऑफ एनिमल भी देख लिया, तो उसमें ह्यूमन भी एक एनिमल है। अब एनिमल न्यूट्रिशन की हमने बात की थी, मोड ऑफ इनटेक और यूटिलाइजेशन देख ही लिया था हमने। अब mode of intake of food according to NCERT अलग अलग एनिमल्स में अलग अलग है, तो इसी चीज़ को अब हम लोग डिटेल में देखते हैं। अगर बीज, मक्खी और हमिंग बर्ड की बात करें, हमिंग बर्ड ना सबसे छोटी बर्ड होती है, ओके, उसका बहुत छोटा सा साइज़ होता है। आ, तो हमिंग बर्ड ये लोग क्या करते हैं, इन लोग को जब खाना होता है तो प्लांट के ऊपर नेक्टर होता है, ठीक है। नेक्टर जो होता है वो आपने मैंने हमने जब प्लांट चैप्टर पढ़ा था तो हमने देखा था कि जब प्लांट में रिप्रोडक्शन हो रहा था तो एक प्रोसेस था जिसको हम लोग पॉलिनेशन कह रहे थे। पॉलिनेशन में ट्रांसफ़र हो रहा था पॉलन ग्रेन का, जो कि कुछ नहीं था, वो बस था आपका एनिमल सॉरी जो मेल का स्टेमन था वो फीमेल के ओवरी से मिलना था, तो इसको मिलने के लिए ट्रांसफ़र हो रहा था पॉलन ग्रेन्स का। और पॉलन ग्रेन्स जो थे वो मेल के ये थे, मेल पार्ट्स थे, और इसको फीमेल के ओवरी में जाकर के कोई कीड़े वगैरह मकोड़े जो हैं वो डिपॉजिट कर देते थे। और अल्टीमेटली होता क्या था, रिप्रोडक्शन, जिसको फर्टिलाइजेशन कह रहे थे। तो ये पूरा रिप्रोडक्शन का प्रोसेस था, था कि नहीं ये प्लांट रिप्रोडक्शन। तो जब प्लांट रिप्रोडक्शन में हमने ये चीज़ देखी थी तो हमने ये देखा था कि पॉलिनेशन हो रहा था, बट कभी सोचा है कि पॉलिनेशन होता कैसे, ये मधुमक्खियाँ या कीड़े मकोड़े आ कैसे रहते होते हैं? ये इसी वजह से आ रहे होते हैं क्योंकि नेक्टर प्लांट जो है एक शुगरी फ्लूइड सिक्रीट करता है, ठीक है, शुगरी फ्लूइड। ये शुगरी फ्लूइड ही होता है जिसको पीने के लिए, जिसका रस लेने के लिए ये मधुमक्खियाँ या हमिंग बर्ड आती हैं, ठीक है। तो इसी वजह से ये पॉलिनेशन एंकरेज करता है नेक्टर। तो ये सक करते हैं, यहाँ पे हम लोग के लिए इंपॉर्टेंट है सक, यानी कि चूसना, ओके। फिर बारी आती है इन्फेंट की, यानी छोटे बच्चे या फिर बहुत सारे एनिमल्स है ये अपनी माँ के दूध को फीड करते हैं, mother's milk, they feed on mother's milk. तो ये जो है वो ये हो गया आपका दूसरा वे ऑफ फीडिंग, राइट। फिर अगर हम सांपों की बात करें जैसे कि पाइथन, आपने सुना है एनाकोंडा वगैरह मूवी भी देखी होगी, उसमें वो लोग पूरा का पूरा निगल जाते हैं अपने शिकार को, दे स्वॉलो, पूरा निगलते हैं, तो वो एक तरीका हो गया। फिर कुछ एक्वेटिक एनिमल जैसे कि टाइनी फूड पार्टिकल्स फिल्टर करते हैं, ठीक है, जैसे आ, उनके आसपास क्या होता है, एक्वेटिक एनिमल माने जो पानी में रहने वाले एनिमल है वो क्या करते हैं, छोटे छोटे पानी के ऊपर ही फूड पार्टिकल तैर रहे होते हैं, उनको ये लोग फीड करते हैं। तो देख रहे हो कितने अलग अलग तरीके हैं फीड करने के, ठीक है। हमने ये देख लिया अलग अलग मोड। अब हम देखेंगे यहाँ पे आपका एक एक्टिविटी है जिसमें अलग अलग मोड की बात की जा रही है। स्नेल किस तरह का खाना खाता है या एंट किस तरह का, चलो अगर हम एग्जांपल देखें तो एंट जो होती है, चींटी होती है, उसको देखा है कुछ भी शुगर या कुछ ऐसा जो है वो छोटे पार्टिकल्स लेकर जाता है, उसके बाद वो क्या करता है धीरे धीरे छोटी छोटे लेकर अपने साथ जमा करते हैं और फिर वो लोग उसको फीड करते हैं, ठीक है। और जिस तरह का उनका मोड होता है उसको कहते हैं चूइंग। अल्टीमेटली जो एंट्स होती है उसको चू करती हैं, चिबाती हैं। ये डिटेल में ना मोड ऑफ न्यूट्रिशन पढ़ना होता है, जब इलेवन ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन लेवल पे जाते हैं ना तो हमें पढ़ना होता है mode of eating habits in insect, तो उसमें ये पता चलता है, ठीक है। तो ये हमने देख लिया, ओके। चलिए अभी अलग अलग तरीके होते हैं, ये रहा अलग अलग मोड ऑफ न्यूट्रिशन। स्क्रेपिंग, खुड़च के खाना, चूइंग तो पता ही है। साइफनिंग का मतलब होता है जो मधुमक्खियाँ, सॉरी जो तितलियाँ होती हैं ना वो साइफन करती हैं, मतलब स्ट्रॉ से जैसे लेते हैं ना वैसे स्ट्रॉ से लेती हैं। सॉलिंग तो जानते ही हैं, घोटना हो गया। सकिंग, ये सारे टाइप्स हैं, ओके। हमने अलग अलग देख लिया, स्क्रेपिंग, चूइंग, मैं इधर लिख देती हूँ स्क्रेपिंग, चूइंग, साइफनिंग, ये सारे तरीके हैं, ठीक है। ये एग्जाम्पल था, किसका एग्जाम्पल था? Mode of intake of food का एग्जाम्पल था। एक मिनट, इसको मैं सीधा करके रहूँगी। तो ये हो गया mode of food of mode of intake of food. अब हम लोग देखेंगे न्यूट्रिएंट यूटिलाइजेशन। अभी जब ये खाना लिया है तो किसी तरह से उसको यूटिलाइज करेंगे ना, ताकि अल्टीमेटली हमें चाहिए क्या, खाना क्यों हम खाते हैं, एनर्जी लेने के लिए, तो उसको यूटिलाइज करने की ज़रूरत है। और जो यूटिलाइज करते हैं वही प्रोसेस होता है डाइजेशन का, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, कॉम्प्लेक्स चीज़ों को सिंपल बनाते हैं। हमने देखा ही था NCERT के अकॉर्डिंग। तो अब उसको स्टार्ट करने से पहले थोड़ा स्टारफिश के बारे में। स्टारफिश जो होती है ना वो एक एनिमल ही होती है, समुद्र में ही रहती है, बट है तो एनिमल ही। जो जिनका जो बॉडी कवर होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट से कवर्ड होता है। कैल्शियम कार्बोनेट एक केमिकल है, ठीक है, हार्ड शेल होता है।
और अगर जब ओपन करते हैं शेल को तो स्टारफिश अपना स्टमक बाहर निकाल लेती है, ठीक है, अपने मुंह से इनका स्टमक बाहर आ जाता है। और फिर क्या होता है, ये लोग एनिमल्स को खा लेती है, स्टमक में डाल लेती है और फिर स्टमक वापस आ जाता है। इंटरेस्टिंग नहीं है? देखो एनिमल किंगडम ना बड़ा इंटरेस्टिंग है, जोलॉजी तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होती है। सोचो तो भाई ये कितना अमेजिंग सा फैक्ट हमने देखा कि उनका स्टमक ही बाहर आ जाता है। वाह क्या तरीका है। हम लोग ह्यूमन का डाइजेशन पढ़ेंगे इस चैप्टर में, और ह्यूमन का डाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको दिख जाते हैं, ठीक है। एक इक्का दुक्का क्वेश्चन तो होता ही है एग्जाम्स में। तो अगर हम न्यूट्री डाइजेशन की बात करें तो डाइजेशन में क्या होता है, अगर हम देखें तो कार्बोहाइड्रेट एक कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है, वो सिंपल शुगर में टूट जाता है और ग्लूकोज में टूट जाता है। अगर हम लोग फैट्स की बात करें तो फैट फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में टूट जाता है। ये मैंने आप लोग को पहले की क्लासेस में भी बताया था। और प्रोटीन जो है वो अमीनो एसिड, जब हम वो एक्टिविटी कर रहे थे ना तो मैंने आप लोगों को बताया था कि किस तरह से ये फैटी एसिड, ग्लिसरॉल, ट्राइग्लिसराइड एक फैट को लिख दिया था किसी क्वेश्चन में, तो इसी वजह से, क्योंकि इसका सिंपल फॉर्म है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। इसको स्टार मार्क कर देती हूँ। अभी देखो मैंने आप लोगों को एक क्लास में मेटाबॉलिज्म बताया था और आप लोगों को मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन करना है कि व्हाट इज़ मेटाबॉलिज्म, डिफाइन करेंगे आप लोग एकदम एक लाइन के अंदर कि व्हाट इज़ मेटाबॉलिज्म, ठीक है। कमेंट सेक्शन इंटरैक्टिव रखना है तो मुझे भी पता चलता है कि आप लोग पढ़ रहे हैं और आप लोगों को भी एक फील आती है कि चलो मैंने पढ़ा है, और हम लोगों के लिए एक इनसे एक वो तो होता ही है मोराल बूस्ट। चलिए तो मेटाबॉलिज्म ओवरव्यू की बात की जाए तो कार्बोहाइड्रेट हमने कह दिया कि ये छोटे पार्ट में ग्लूकोज में टूटता है, ट्राइग्लिसराइड फैटी एसिड में और प्रोटीन अमीनो एसिड में। और ये जो है ये बाद में छोटे कार्बन चेन बन जाते हैं और क्रेब साइकिल है, ये भी हम पढ़ेंगे क्या है, चिंता करने की बात नहीं है। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में जाता है और एनर्जी आती है। देखो रेस्पिरेशन जो होता है ना उसमें ब्रीदिंग सिर्फ एक पार्ट है, अल्टीमेटली रेस्पिरेशन ही है जिसके थ्रू हमें बाद में फूड तोड़ के एनर्जी में बदल जाता है। तो वो एक तरीका है जिसको हम पढ़ेंगे आगे, इसी क्लासेस में हम रेस्पिरेशन में आएंगे। चलो तो जो न्यूट्रिएंट यूटिलाइजेशन है उसका प्रोसेस है, बहुत सारे डाइजेशन जो है ना वो इकलौता ऐसे नहीं होता है। डाइजेशन तो एक पार्ट है न्यूट्रिएंट यूटिलाइजेशन का, लेकिन पूरा अगर न्यूट्रिएंट यूटिलाइजेशन है, यूटिलाइजेशन का मतलब पूरा इस्तेमाल न्यूट्रिएंट का तभी होगा जब ये सारे स्टेप्स होंगे। Ingestion, digestion, absorption, assimilation, egestion. मैं बताती हूँ ये क्या है। इंजेशन का मतलब हुआ फूड इनटेक, फूड को खाना। डाइजेशन तो हम पढ़ेंगे ही, ठीक है। असिमिलेशन इज एब्जॉर्प्शन होता है, एसिमिलेशन विटामिन मिनरल ये सारे हैं ना, इनका एब्जॉर्प्शन होता है, उसको हम लोग एसिमिलेशन बोलते हैं। और इजेशन हो गया आपका एक्सक्रीशन या रिमूवल, ठीक है, एक्सक्रीशन या फिर रिमूवल हो गया आपका, ओके, ठीक है।
तो अगर हम देखें तो इंजेशन का मतलब हुआ फूड इंटेक, खाना को अंदर लेना, डाइजेशन हो गया पाचन पाचन क्रिया, एब्जॉर्प्शन हो गया सोखना जो न्यूट्रिएंट है, एसिमिलेशन अल्टीमेट एब्जॉर्प्शन जब विटामिन और मिनरल का सोखना, और इजेशन निष्कासित करना, किसको, जो जो टॉक्सिक चीज़ें रह गई हैं उसका निष्कासन करना। तो ये आप लोगों के लिए अगर हिंदी में समझना है तो। तो अब हम लोग जो है वो पाचन क्रिया यानी कि डाइजेशन जो है उसको डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं। Okay, so let's start. When we talk about digestion, जब हम डाइजेशन की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहले हमारे मुंह से, ये ना एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में दिखेगा, ये क्वेश्चन होता है कि डाइजेशन शुरुआत कहाँ से होती है। डाइजेशन की शुरुआत हमारे मुंह से होती है, पहला डाइजेशन हमारे माउथ में होता है और उसके बाद अलग-अलग पार्ट्स हैं डाइजेशन के। देखो डाइजेशन जो होता है ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम, जब भी, भी कोई चीज़ हो रही होती है ना, एक सिस्टम में हो रही होती है ह्यूमन बॉडी में, तो जो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम है उसके दो पार्ट है। अगर हम ब्रॉडली उसको डिवाइड करें तो एक होता है एलिमेंट्री कनाल और दूसरा होता है secretory glands. Alimentary canal, secretory gland. अब एलिमेंट्री कनाल का मतलब है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट। इसके अंदर बहुत सारी एलिमेंट्री कनाल की बात करी जाए तो इसके अंदर होता क्या है, इसके अंदर हमारा जो बकल कैविटी है, हमारा मुंह, उसके बाद हमारा फूड पाइप, खाने का जो पाइप होता है, फिर हमारा पेट, हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन, हमारा लार्ज इंटेस्टाइन, ये सब एलिमेंट्री कनाल का पार्ट है। लेकिन डाइजेशन ना सिर्फ स्टमक इंटेस्टाइन से नहीं होता, कुछ ग्लैंड्स होती हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। लीवर हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट ग्लैंड है, अगर लीवर नहीं हुआ ना तो डाइजेशन नहीं होगा, इसलिए जिनका लीवर फेल होता है उनका डाइजेशन भी नहीं होता और अल्टीमेटली डेथ हो जाती है। ठीक है, तो एलिमेंट्री कनाल की हम बात करें तो एलिमेंट्री कनाल को अगर आपको डिवाइन डिफाइन करना तो एक कंटिन्यूअस कनाल है, मतलब एकदम से कंटिन्यू करता है, चलता रहता है, कहीं ब्रेक नहीं है इसका। ठीक है, और ये शुरुआत होती है इसकी बकल कैविटी पे और अंत होता है इसका एनस पे। ठीक है, बकल कैविटी आपका मुंह हो गया और अंत एनस तो आपका एनस हो गया। ठीक है, अब हम देखते हैं कि क्या-क्या पार्ट्स होते हैं इसके। चलो मैं फोटो के थ्रू दिखाती हूँ तो अब ज़्यादा अच्छा लगेगा। देखो यहाँ पे अगर हम एलिमेंट्री कनाल की बात करें तो कंटिन्यूस कनाल आपको दिख रहा है किस तरह से कंटिन्यूस है। मैं रे, रेड पेन से आपको दिखा रही हूँ किस तरह से नीचे कंटिन्यूसली जाए जा रहा है, जाए जा रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन और फिर अल्टीमेटली एनस के थ्रू निकल गया। ये एलिमेंट्री कनाल है। और जिस ग्लैंड की हम बात करते हैं, ये लिवर, ये बाइल डक्ट, ये सारे, ये पैंक्रियाज, ये सारे वो ग्लैंड हैं जो सिक्रीट करते हैं कोई कोई चीज़ें, हार्मोन्स, एंजाइम, जिसके थ्रू ये पूरा डाइजेशन हो पाता है। जब हम एक पिक्चर में देखते हैं तो हमारे लिए और ज़्यादा क्लियर हो जाता है। तो अब हम एलिमेंट्री कनाल से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, एलिमेंट्री कनाल कुछ नहीं है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है जिसके अंदर ये पेट वेट सब एलिमेंट्री कनाल का ही पार्ट है। तो टोटल ना एलिमेंट्री कनाल का हमने ये सारा देख लिया। अब बात करते हैं हम लोग, हाँ, अब स्टार्ट करते हैं हम लोग। हाँ, डाइजेस्टिव ग्लैंड की बात करते हैं। डाइजेस्टिव ग्लैंड में कौन से तीन ग्लैंड आते हैं आपको याद रखना। अगर आपके पास सलाइवरी ग्लैंड, मैंने कहा था डाइजेशन मुंह में स्टार्ट होता है, मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इसके क्वेश्चन आए हैं। Where does digestion start first? In our mouth. तो डाइजेशन जो है वो सलाइवरी ग्लैंड, लीवर और पैंक्रियाज, अगर ये तीनों नहीं हुए तो डाइजेशन नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये डाइजेस्टिव जूसेस निकालती हैं। जूसेस वो वो जूसेस हैं जिसकी वजह से डाइजेशन हो पाता है, ठीक है। चलो अभी कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन है वो हम एक बार देख लेते हैं, जिससे हमें पता चले कि फिर हम लोग डिटेल में देखेंगे पूरी एलिमेंट्री कनाल को। कार्बोहाइड्रेट की डाइजेशन की बात करें, चलो पहले NCERT में देख लेते हैं हमने क्या क्या कर लिया कवर। तो हमने डाइजेशन इन ह्यूमन स्टार्ट किया, हमने देखा कि जो फूड पास करते हैं कंटिन्यूस कनाल से, उसी को हम एलिमेंट्री कनाल बोल रहे हैं। ये कनाल जो है उसमें buccal cavity, food pipe, food pipe को ईसोफेगस भी कहते हैं, तो ये नाम याद रखेंगे आप, ईसोफेगस। स्टमक हमारा पेट हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी अतरी, छोटी आंत, और लार्ज इंटेस्टाइन बड़ी आंत, और रेक्टम और एनस, ठीक है। तो it is not a very long path, no no it is. तो ये सारे जो पार्ट्स होते हैं ना एलिमेंट्री कनाल के, ये आपस में जुड़े होते हैं और यही डाइजेस्टिव ट्रैक्ट बनाती है, हमने देख लिया। अगर NCERT की फ़ोटो देखें तो उसमें भी हमें बकल कैविटी ये सारी चीज़ें दिख रही है जिसमें हमने बात की थी। उसके बाद यहाँ पे हमें दिख रहा है कि डाइजेशन, डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट है ये सारा। हमने कुछ नहीं करना होता है, हमने कॉम्प्लेक्स चीज़ों को, मतलब जो मुश्किल चीज़ें हैं उनको आसान बनाना होता है, सिंपल बनाना होता है। फिर हम माउथ और बकल कैविटी की बात करेंगे, जो कि क्या है, वो है हमारा पूरा अभी डिटेल एलिमेंट्री कनाल का। चलो स्टार्ट करते हैं। uh, उससे पहले ये डाइजेशन एंड कार्बोहाइड्रेट देख लेते हैं। देखो डाइजेशन एंड कार्बोहाइड्रेट, जैसे कि जो स्टार्च है ऑफ कार्बोहाइड्रेट, जैसे कि जो हमने देखा था स्टार्च, कार्बोहाइड्रेट के दो पार्ट हमने देखे थे, आपको याद होगा। एक शुगर होता है, दूसरा स्टार्च होता है, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हम पढ़ रहे थे, है ना। तो ये बकल कैविटी में स्टार्ट होता है और जो प्रोटीन का डाइजेशन है वो स्टमक में स्टार्ट होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है, ठीक है। This is important. Starch का buccal and digestion stomach. Bile हमारे लीवर से सिक्रीट होती है, एक बाइल डक्ट होता है वहाँ से लीवर से निकलता है, और पैंक्रियाज से पैंक्रियाटिक जूसेस निकलती हैं, और हमारे जो इंटेस्टाइन की वॉल है उससे भी कुछ जूसेस निकलती हैं, और ये फिर सारी मिल करके हमारे ब्लड में, हमारे पास ब्लड वेसल्स भी होती है हमारे इंटेस्टाइन में, ठीक है। इंटेस्टाइन की ब्लड वेसल्स होती हैं, वहाँ पे जाती हैं, और ये तब जा कर के डाइजेशन होता है। तो ये बस कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो आपको याद रखनी है, ठीक है। ये अभी अगर आपको नहीं समझ आ रहा तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे तो यही चीज़ पे हम वापस आएंगे और आपको समझ आ जाएगा। माउथ एंड बकल कैविटी में सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं माउथ। देखो माउथ में तीन चीज़ों का बहुत बड़ा रोल होता है। पहला होता है सलाइवा, सलाइवरी ग्लैंड से ये सलाइवा निकलता है हमारी बॉडी में और यही सलाइवरी ग्लैंड जो है वो मदद करता है, उससे एक एंजाइम निकलता है जिसको बोलते हैं अमाइलेज। अमाइलेज क्या है? Amylase is an enzyme. Enzyme क्या है? एंजाइम इज़ प्रोटीन, जिनका काम होता है कोई रिएक्शन करवाना। यहाँ पे कौन सा रिएक्शन हो रहा है? यहाँ पे डाइजेशन इज़ अ रिएक्शन और उसको स्पीड अप करवाने के लिए ये एंजाइम्स हेल्प करती हैं। पर एंजाइम बनी किसकी होती हैं? प्रोटीन की। तो आप लोग याद रखेंगे, एग्जाम में आपको दिखेंगे ऐसे क्वेश्चन। एक्सिलरेट करते हैं, इंक्रीज करते हैं, क्या रेट इंक्रीज करते हैं, रेट ऑफ व्हाट? डाइजेशन। ठीक है, हमने देख लिया। तो अमाइलेज एंजाइम हमारे बक, बक, इससे सलाइवरी ग्लैंड से निकलता है और इसका काम होता है, अच्छा अमाइलेज की जगह अगर एग्जाम में टाइलिन दिखे ना तो कंफ्यूज नहीं होना है, एक ही चीज़ है, अमाइलेज या टाइलिन, पी साइलेंट है इसलिए मैं टाइलिन पढ़ रही हूँ। ये अगर प्रेजेंट हो, यही चीज़ें प्रेजेंट होती है और ये कन्वर्ट करती हैं स्टार्च को सिंपल शुगर में। अभी हमने देखा था ना ऊपर कि जो कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन होता है वो मुंह से स्टार्ट होता है, यही इसीलिए मुंह से स्टार्ट हो, स्टार्ट होता है, ठीक है, अमाइलेज की वजह से, जो मैं एरो के ऊपर लिख रही हूँ। तो यही है, पहला चीज़ हो गया सलाइवा, ठीक है। अब दूसरी चीज़ क्या होती है हमारे माउथ में, एक और चीज़ आप लोग याद रखेंगे, सलाइवा का जो पीएच होता है वो एसिडिक होता है। अभी पीएच क्या होता है? पीएच एक स्केल होती है किसी भी चीज़ को नापने के, जैसे आपके पास घर में स्केल होती है ना हाइट नापने के लिए, वैसे कोई चीज़ एसिडिक है या बेसिक है या इसको नापने के लिए एक स्केल होता है पीएच। अगर पीएच की स्केल की बात करें तो कोई भी चीज़ जो सात से कम होती है पीएच स्केल पे वो एसिडिक होती है और जो सात से ज़्यादा होती है वो बेसिक होती है, ठीक है। तो हमारा saliva is pH is acidic, six point eight से अराउंड सेवन पॉइंट थ्री, तो सिक्स पॉइंट एट सेवन से कम है इसीलिए थोड़ा स्लाइटली एसिडिक होता है। तो हमने ये याद रखना है, ठीक है। पहला हमने सलाइवा देख लिया। दूसरी चीज़ जो हमारे बकल कैविटी में होती है वो होता है तीत। दांतों का बहुत बड़ा रोल होता है, अगर ये चू नहीं करेंगे फूड को तो हम डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे। तीत की बात करी जाए तो हमारे दांत चार तरह के होते हैं, इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर, मोलर। अभी फोटो में देखते हैं, चलिए। इंसीजर ये आपको दिख रहा है, इनका काम होता है बाइटिंग एंड कटिंग। ये जो है ना वो खाने को कट करने में और बाइट करने, नाम से तो पता चल ही रहा है, आ, कट करने में, आ, कुछ ऐसे मान लो कुछ सेब ले लिया तो उसको जो काटते हैं ना तो इंसीजर का रोल है। अगर किसी चीज़ को छीलना है, गन्ना छील रहे हो तो आपकी कैनाइन काम आएगी फिर, ठीक है। अगर किसी चीज़ को क्रश करना है, खा लिया अब उसको चिबाओगे भी ना, क्रश करना है, चू करना है, तो प्रीमोलर और मोलर ये सारे जो हैं वो ग्राइंडिंग वगैरह में मदद करते हैं। तो अभी NCERT खोलिए, NCERT में आपको पेज नंबर थर्टीन में आ जाना है। वहाँ पे आपको एक ब्लू कलर का बॉक्स दिखेगा, उसमें मिल्क टीथ और परमानेंट टीथ की बात की गई है। आपको याद है बचपन में आप जब छोटे होते थे तो जब आप छः से आठ साल के होते थे तो आपके दांत टूटते थे, क्या अब टूटते हैं? नहीं ना। अगर टूट रहे तो भाई डॉक्टर के पास जाओ, टूटने नहीं चाहिए, क्योंकि जब छः से आठ साल के हम होते हैं तो हमारे जो दांत होते हैं उसको मिल्क टीथ बोलते हैं, ठीक है। और फिर जब वो टूट जाती हैं तब एक सेकंड सेट ऑफ दांत आते हैं, दूसरे सेट आते हैं, वो परमानेंट होते हैं, वो हमारे पूरी ज़िंदगी रहते हैं, ठीक है। उसको हम लोग कहते हैं परमानेंट टीथ, ठीक। ये चीज़ आपने देख ली, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं मिल्क टीथ और परमानेंट टीथ के बारे में। Milk teeth and permanent teeth, okay. Milk teeth हो गई आपकी, they fall off and they are permanent. यहाँ पे हमने देख लिया था छः से आठ साल की उम्र में। देखो कहीं कहीं ना मिल्क टीथ की जगह ना प्राइमरी टीथ भी लिखा रहेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना। प्राइमरी टीथ या फिर आपको डेसिडुअस टीथ भी लिखा हुआ दिखेगा। ये सारे वो वही दांत हैं, दूध के दांत, ठीक है, इन्हीं का ये नाम है। रुको मैं कलर इसको चेंज कर देती हूँ ताकि थोड़ा ऐसा कंफ्यूजन ना हो जाए। मिल्क टीथ, प्राइमरी टीथ, ठीक है, वन एंड टू, ये इसी के दूसरे नाम है। ओके, हमने ये देख लिया छः से आठ साल की उम्र में होता है। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा टंग की। टंग भी हमारे पार्ट है, बट उससे पहले ये थोड़ा आप देख लें NCERT फिगर 2.3 में अरेंजमेंट दिख रहा है आपको इंसीजर के नाइन प्रीमोलर मोलर का। देखो जो इंजेशन की बात कर रहे थे ना हम लोग, खाने को लेना, इसमें हम लोग को चू करना बहुत ज़रूरी है। जब हम खाना ले रहे हैं तो उसको खाने को लेके तोड़ना छोटे-छोटे पार्ट में, यही इंजेशन होता है, खाने को लेने की प्रक्रिया। और इसी के लिए हमारे दांत और टीथ बहुत काम आते हैं। कटिंग, बाइटिंग, पियर्सिंग, चूइंग हमने अभी देखा वो कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग सलाइवा की बात करी हमने, हमने देख लिया कि स्टार्च होता है, तो ये वही आयोडीन वाला टेस्ट है। हमने देखा स्टार्च को आयोडीन में डालते तो कौन सा कलर होता है, ये भी कमेंट सेक्शन में आप लोग बताएंगे, हम बहुत बार पढ़ चुके हैं आप ये, ठीक है। चलो हमने स्वीट्स एंड टूथ डीके के बारे में बात करते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे NCERT में लिखा है कि जब आप बहुत मीठा खाते हो तो आपके दांत सड़ने लगते हैं। ऐसा क्यों होता है? जब आप मीठा बहुत खाते हो ना और दांत अच्छे से ब्रश नहीं करते हो तो जो कुछ हार्मफुल बैक्टीरिया हैं वो आपके दांतों में ही रहने लगते हैं और ग्रो करने लगते हैं। ये बैक्टीरिया क्या करती हैं, दांतों के अंदर जो खाना बचा होता है उस शुगर को तोड़ देते हैं, लेफ्ट ओवर फूड को, और वहाँ से एसिड रिलीज़ करते हैं। और जब एसिड रिलीज़ होता है तो ये एसिड अल्टीमेटली दांतों को डैमेज कर देता है। एसिड अच्छा नहीं होता है और दांत जो है वो सड़ जाते हैं, ठीक है। और अगर आपने टाइमली उसको नहीं ट्रीट कराया, ठीक करवाया, तो आपके दांतों में सड़न हो जाएगी और कुछ कुछ केसेस में आपके दांत ही ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए चॉकलेट वगैरह जो होते हैं ना, ये सबसे बड़े सबसे बड़े गुनहगार होते हैं, कल्प्रिट्स होते हैं for tooth decay. Okay, so we'll write why tooth decay happens, यहाँ हम लोग लिख देते हैं, ठीक है। Tooth decay happens because दांतों में सड़न इसलिए होती है क्योंकि हार्मफुल बैक्टीरिया जो होते हैं, हार्मफुल बैक्टीरिया ये जो है वो एसिड रिलीज़ करते हैं, एसिड रिलीज़ करते हैं किसमें, किसकी वजह से, लेफ्ट ओवर फूड, जो भी आपने मीठा खाया, बचा हुआ खाना, लेफ्ट ओवर फूड मतलब बचा हुआ खाना इन टीथ, ठीक है, दांतों में। और क्या खाया हमने, हमने खाया sweet, sugary stuff, sugary stuff, मीठा सामान खाया हमने, तो टूथ डीके हो गया। क्यों? वही बैक्टीरिया एसिड रिलीज हुई और फिर टूथ डीके हुआ और फिर वर्स्ट केसेस में tooth loss, tooth loss worst cases में, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखनी है आपको, ये acid release is the important keyword here, acid release होता है, ठीक है। चलिए हमने ये भी देख लिया। अब हम अगर NCERT में ही जाएं, हमने टूथ डीके वगैरह देख लिया, अब हम बात करेंगे टंग की। अभी अगर आपने यूपीएससी का एग्ज़ाम, सॉरी बीपीएससी का एग्ज़ाम दिया होगा तो आप लोगों ने देखा होगा कि टंग से एक उमामी करके क्वेश्चन आया था कि उमामी क्या है। Umami is also a sense of taste, ठीक है, ये हमारे टंग में होता है, ये वाले सेक्शन में, मिड सेक्शन में, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा टंग के बारे में बात कर लेते हैं। टंग जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है ऑर्गन, सॉरी स्ट्रक्चर हमारे मुंह में, क्योंकि टंग है ना मिक्सिंग ऑफ फूड में हेल्प करती है। मिक्सिंग ऑफ फूड जो चू करके आया और उसको बोलस बना देती है। बोलस वर्ड को आप याद रखेंगे, रुकिए मैं इंपॉर्टेंट है इसको दूसरे कलर से लिखती हूँ, बोलस बना देती है, ठीक है। और यही बोलस जो है, अगर वो मान लो सिंपल सी चीज़ है, आपने किसी चीज़ को पीस दिया और पीस करके आप उसको दे रहे हो और एकदम सूखा सूखा दे रहे हो, तो पीसी हुई चीज़ तो आराम से चली जाएगी ना, सलाइवा में मिक्स होकर के टंग जो है बोलस बना देता है खाने को, और फिर वो आराम से हमारे फूड पाइप में चला जाता है और डाइजेशन होता है। मैंने कहा ना इस चैप्टर को एकदम सोच समझ के हमारी बॉडी के हिसाब से पढ़ना है तो हमें बहुत मज़ा आएगा। मिक्सिंग ऑफ फूड में हमारे टंग का बहुत बड़ा रोल होता है, पर टंग में ना टेस्ट बड्स होते हैं, यही टेस्ट बड की पोजीशन बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि कहाँ पे कौन सा टेस्ट बड है, तो ये क्वेश्चन भी फिर एग्जाम्स में आते हैं। आज हम लोग अच्छे से इसको याद करेंगे। देखो जो सबसे टिप होती है ना हमारे टंग की, ये क्वेश्चन भी बहुत एग्जाम्स में आता है। जो हमारा टिप होता है, जो जो सबसे ऊपरी पार्ट होता है, जीभ खोलते ही जो टिप होती है, वहाँ पे मीठा टेस्ट आपको लगेगा। नमकीन आपके इधर टिप के बगल वाले कोनों पे दोनों, और खट्टा उससे ऊपर वाले कोनों पे, और सबसे एंड में बिटर कड़वी चीज़, और बीच में उमामी, ठीक है, ये भी एक टेस्ट है।
तो ये आपको याद रखना, टिप पे स्वीट, पहले मीठा, फिर नमकीन, फिर खट्टा और फिर आखिर में कड़वा और बीच में उमामी। ओके, ये फोटो भी देखोगे और क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो याद हो जाएगा। अभी सलाइवरी ग्लैंड की बात की थी, सलाइवा निकलता है, तो सलाइवा किससे निकलता है? सलाइवरी ग्लैंड से, और वो अल्टीमेटली वही स्टार्च को ब्रेक डाउन कर देता है। फिर बारी आती है फूड पाइप इसोफेगस की। फूड पाइप को इसोफेगस भी बोलते हैं, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे चलिए फ़ोटो में देख लेते हैं हम लोग, ये रहा फूड पाइप। अब हम लोग फूड पाइप में पहुँच चुके हैं यहाँ। चलो फूड पाइप देखते हैं। फूड पाइप की बात करी जाए तो कहाँ गया, हाँ, तो जो स्वॉलोड फूड है, जो बोलस बना दिया था हमारे टंग ने, वो स्वॉलोड फूड जो है फूड पाइप में पहुंचता है और फूड पाइप इसको पुश करता है स्टमक में। स्टमक इज़ हमारा पेट, स्टमक जो है हमारा पेट होता है। एक मिनट, हाँ, तो स्टमक जो है वहाँ पे पहुँचता है। अभी स्टमक की बात की जाए तो ऐसा दिखता हमारा स्टमक, ये देखो, ये बीन की तरह शेप होता है स्टमक का। बीन यानी कि वो आ, क्या बोलते हैं, राजमा, राजमा के बीन की तरह दिखता है, ठीक है। सैक लाइक स्ट्रक्चर है, बोरे की तरह स्ट्रक्चर है, और यहाँ पे इतने सारे पार्ट्स होते हैं हमारे स्टमक के। ड्यूड इसोफेगस, यहाँ देख रहे हो, इसोफेगस से अंदर घुसा, सिरोसा, बॉडी, ल्यूमन, बहुत सारे स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो हम देखेंगे इसको डिटेल में बाद में। तो स्टमक की बात की जाए तो जे शेप्ड होता है, ये इंपॉर्टेंट है, सो पहले से हाईलाइटेड है। जे शेप्ड है, थिक वॉल्ड है, बहुत मोटी, अभी बताऊंगी थिक वॉल्ड क्यों होता है। और सबसे वाइडेस्ट पार्ट है एलिमेंट्री कनाल का, तो आपको ये भी एज अ क्वेश्चन दिख सकता है कि जो सबसे वाइडेस्ट पार्ट है एलिमेंट्री कनाल का वो क्या होता है। तो the widest part is of the alimentary canal is stomach, flat, J shaped and thick walled. यहाँ पे क्या होता है, खाना रिसीव होता है इसको, ओके, और फूड पाइप से खाना आता है और फिर बाद में स्मॉल इंटेस्टाइन में चला जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली स्मॉल इंटेस्टाइन ही आएगा स्टमक के बाद। फिर अगर हम लोग इसकी बात करें स्टमक की, तो जो इनर लाइनिंग होती है स्टमक की, वहाँ से वो म्यूकस निकलता है, एच सी एल और डाइजेस्टिव जूसेस निकलती है। अब देखो एच सी एल एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग। अगर इतना स्ट्रॉन्ग एसिड हमारे पेट में है और अगर उसकी वॉल, मतलब जो उसका बाहरी हिस्सा है वो ठीक ही नहीं हुआ, तो वो बाहर निकल जाएगा और आपका पेट और आपका पूरा बॉडी जला देगा ना, क्योंकि इसका पीएच बहुत कम होता है। मैं अभी आपको इसका पीएच बताती हूँ। तो हाँ, टू, जो एच सी एल का पीएच होता है वो अराउंड टू होता है, जो कि बहुत कम है, ठीक है। और इतना कम पीएच अगर किसी चीज़ का होगा तो उसको अच्छे से रखने के लिए डबल वॉल चीज़ ही होनी चाहिए, दो, दो वॉल की, तो इसी वजह से डबल वॉल्ड होता है। साथ ही साथ म्यूकस भी रिलीज़ होता है स्टमक में, ये भी इसी चीज़ के लिए है कि जो हमारी लाइनिंग है वो, जो यही जो वॉल है वो कहीं ना कहीं जला ना दे स्टमक को, इसलिए म्यूकस होता है। Mucus is nothing, it is a sticky slimy substance, slimy.
सब्सटेंस, चिपचिपा सा पदार्थ, ये होता है म्यूकस, ठीक है। और फिर इनर लाइनिंग में डाइजेस्टिव जूसेस भी होती हैं, नहीं होंगी तो डाइजेशन कैसे होगा, ठीक है। अभी म्यूकस के बारे में बता देती है, प्रोटेक्ट करता है inner lining of the stomach को। उसके अलावा जो एसिड होता है वो इतना, अब आप बोलोगे इतना स्ट्रॉन्ग एसिड पेट में रहने की क्यों ज़रूरत है, ताकि ये बैक्टीरिया को मार दे और साथ ही साथ क्या करे, स्टमक का मीडियम अगर एसिडिक नहीं होगा ना तो जो जूसेस हैं स्टमक की वो एक्ट नहीं कर पाएंगे। उनको वर्क करने के लिए, इन जूसेस को काम करने के लिए एसिड की पीएच की एसिडिक मीडियम होने की ज़रूरत है। और जो डाइजेस्टिव जूसेस है वो फिर बाद में तोड़ देती हैं सिंपल सब्सटेंसेस में, और आगे सिंपल होता ही जाएगा। फिर बारी आती है स्मॉल इंटेस्टाइन की।
इंटेस्टाइन की बात करते हैं तो स्मॉल इंटेस्टाइन जो है वो आपको मैं चलो फिगर में दिखाती हूँ। स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है वो हाईली कॉइल्ड होता है। कॉइल्ड का मतलब, हाईली कॉइल्ड का मतलब बहुत ही आ, मुड़ा हुआ होता है, ठीक है। इतना ज़्यादा मुड़ा हुआ होता है कि 7.5 मीटर, आप इमेजिन करिए 7.5 मीटर हमारे पेट में, हमारी बॉडी में किस तरह से समा जाता है। क्योंकि अगर इतना लंबा कोई चीज़ समाना है तो उसको मोड़ के ही रखना पड़ेगा, इसलिए वो बहुत मुड़ा हुआ था, हाईली कॉइल्ड होता है। अब एक बात करते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एब्जॉर्प्शन के लिए। तो उसको एब्जॉर्प्शन करने के लिए या फिर डाइजेशन, दोनों चीज़ें होती है, एब्जॉर्प्शन डाइजेशन, उसके लिए इसको कुछ ना कुछ चाहिए होता है, ठीक है। उसके अंदर कुछ जूसेस होती है, लेकिन इसकी जूसेस को भी काम करने के लिए, जैसे स्टमक्स में जूसेस थी ना, वैसे इसकी वॉल भी सिक्रीट करती हैं जूसेस, ठीक है। और इन जूसेस को सिक्रीट करने के लिए इसको जो है लीवर और पैंक्रियाज का सहारा मिलता है। लीवर एंड पैंक्रियाज से it receives what, small intestine, ऐसा ही स्मॉल इंटेस्टाइन है, receives what, it receives secretions. यही सिक्रीशंस जो हैं मदद करती हैं जूसेस को काम करने के लिए, तो स्मॉल इंटेस्टाइन सिक्रीशन रिसीव करता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ हमने देख ली। स्मॉल इंटेस्टाइन और भी हम ऐसे डिटेल में देखेंगे। अब स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। आ, हम स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट्स की बात करते हैं। अब पहला होता है ड्यूडेनम। ओके, मैं इसको इसको अलग कलर से लिखती हूँ। पार्ट्स ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन की अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन, तो तीन पार्ट होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के। तो पहला जो होता है इंटेस्टाइन का पार्ट वो होता है, एक minute, parts of small intestine, पहला पार्ट होता है duodenum, D O U D E N U M, duodenum. दूसरा पार्ट होता है जेजुनम, और फाइनल पार्ट जो होता है उसको कहते हैं हम लोग इलियम।
ये रहा जेजुनम, देख लिया हमने, ileum, I L E U M, duodenum, jejunum and ileum. जो बिगनिंग का पार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन, अगर हम स्मॉल इंटेस्टाइन को इस फोटो में देखें तो स्मॉल इंटेस्टाइन में जहाँ से शुरुआत होती है ये वाला एरिया, ये हो गया आपका ड्यूडेनम, फिर उसके नीचे जो ये कॉइल्ड पोर्शन है वो हो गया आपका जेजुनम, और फिर एंड में जो होता है जो ये ये रहा जो लार्ज इंटेस्टाइन में फाइनली मिल जाता है उसको हम लोग कहते हैं इलियम। ठीक है, ये तीन पार्ट्स हमने देख लिए। हमने ये देख लिया सिक्रीशन रिसीव करता है, 7.5 मीटर का होता है, तो ये सारी चीज़ें हमने देख ली। अब हम नीचे बढ़ते हैं लिवर में। ठीक है, लिवर ग्लैंड हो गया, हमने ग्लैंड देखा था। लिवर बड़ा इंपॉर्टेंट है। लिवर के बारे में दो तीन चीज़ें ये हैं कि लिवर जो है आप देख रहे हैं कलर किस तरह का इसका, ये रहा हमारा लिवर, और अभी हम इसके कलर को देखते हैं। ये देखो ये लिवर है, इसका कलर है रेडिश ब्राउन, दिख रहा है कि नहीं आप लोगों को? Obviously reddish brown in colour. ठीक है, उसके बाद ये जो होता है लिवर होता है हमारे पेट के अपर एब्डोमेन पार्ट में होता है, upper part of the abdomen. तो हम लोग यहाँ पे upper part of the abdomen देखते हैं। लोकेशन है ये इसका, अपर पार्ट ऑफ एब्डोमेन, पेट को कह रहे हैं हम लोग। देखो फोटो में ही देख लो आप, आपको दिख रहा है ये है एब्डोमेन, इसके अपर पार्ट में है कि नहीं हमारा लिवर है, तो हमने देख लिया, ये हो गई लोकेशन लिवर की। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं लिवर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। पहली चीज़ कि liver is largest gland of the body, largest gland of the body हमारा लिवर है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको एग्जाम्स में भी दिख जाता है। उसके अलावा क्या इंपॉर्टेंट है कि लिवर कुछ सिक्रीट करता है, और अगर ये लिवर सिक्रीट ना करे तो मैंने कहा था जो जूसेस हैं डाइजेशन के लिए, चाहे वो पेट से निकल रही हो, इंटेस्टाइन से निकल रही हो, वो काम ही नहीं करेंगे, उनको काम करने के लिए इनकी ज़रूरत होती है। तो लिवर से सिक्रीट होता है। सबसे पहली चीज़ जो लिवर सिक्रीट करती है उसको कहते हैं हम लोग बाइल जूस। ठीक है, बाइल जूस सिक्रीट करते हैं। और बाइल जूस जो है वो कहाँ पे स्टोर हो जाता है? Bile juice that is stored, कहाँ पे वो रखा रहता है? वो रखा रहता है एक सैक में, एक थैले नुमा स्ट्रक्चर में। उस सैक को हम लोग क्या कहते हैं? उस सैक को हम लोग कहते हैं गॉल ब्लैडर। ठीक है, चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ मैं किस चीज़ की बात कर रही हूँ। ये देखिए, ये लिवर है ना, ये लिवर में जो बाइल जूस है वो यहाँ पे आके स्टोर होता है, इसी को गॉल ब्लैडर कहते हैं। और ये फाइनली जाके हमारी बॉडी में डाइजेशन में मदद करता है। बाइल का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है किस चीज़ में, तो हम देख लेते हैं। बाइल जूस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, इसका रोल है
Digestion, role of bile is in digestion of fat. हमारे बॉडी में जो फैट का डाइजेशन होता है उसके लिए ज़रूरत होती है बाइल की। अगर बाइल नहीं होगा तो फैट नहीं डाइजेस्ट होगा, ठीक। अब हम लोग लिवर के बाद जो दूसरे इम्पॉर्टेंट, अ, ग्लैंड के देखेंगे वो है पैंक्रियास। पैंक्रियास ये रहा हमारा पैंक्रियास। पैंक्रियास आप देख रहे हैं कि एक, एक, अ, सी नुमा स्ट्रक्चर के अंदर है। ये सी नुमा स्ट्रक्चर कुछ नहीं, वो हमने अभी इंटेस्टाइन में ड्यूडेनम की बात की थी ना, वही ड्यूडेनम के पास ये लोकेटेड होता है। आपको ये लीफ लाइक दिख रहा है, थोड़ा थोड़ा पत्ता नुमा, इसलिए इसको लीफ लाइक ऑर्गन भी कहते हैं। तो चलिए हम लिखते हैं पैंक्रियास एक क्रीम कलर्ड ग्लैंड है, क्रीम कलर का है, क्रीम कलर ग्लैंड। लोकेशन इसका जस्ट बिलो स्टमक, स्टमक के नीचे, बिलो स्टमक, ठीक है। हमने इसका लोकेशन भी देख लिया। अब हम बात करेंगे पैंक्रियाज की। तो पैंक्रियाज जो है उसके अंदर से कुछ निकलता है जिसको कहते हैं पैंक्रिएटिक जूस। ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। और पैंक्रियाज के बारे में आपको मैं बताऊंगी, पैंक्रियाज ना इसका डुअल रोल है। चलो मैं बताती हूँ क्या है। सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं, ये डाइजेशन की बात करें तो हम लोग डाइजेस्ट, डाइजेशन के पर्सपेक्टिव से देखते हैं, डाइजेशन वाला पार्ट, ठीक है। तो पैंक्रियाज क्या करता है, पैंक्रियाज से जूसेस निकलती है जिसको कहते हैं पैंक्रिएटिक जूस, ठीक है। ये जो पैंक्रिएटिक जूस है ये एक्ट करता है, किस पे एक्ट करता है, एक्ट माने काम करता है। यहाँ एक्शन डाइजेशन से रिलेटेड है, कार्बोहाइड्रेट पे एक्ट करता है, फैट पे एक्ट करता है और साथ ही साथ प्रोटीन पे एक्ट करता है। और इनको क्या करता है, इनको सिंपल फॉर्म में चेंज कर, कर देता है, changes them into simpler form. यही तो डाइजेशन का हमारा अल्टीमेट रोल है कि हमें उसको सिंपलर फॉर्म में चेंज करना है। तो हमने क्या देखा, हमने यहाँ पे, यहाँ पे हमने देखा कि, अ, कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, यानी सोचो ये तीनों के डाइजेशन में मदद करता है। तो अगर हमारा पैंक्रियाज नहीं हुआ तो सोचो डाइजेशन नहीं होगी। जो पार्टली डाइजेस्टेड फूड होती है, मतलब जो थोड़ा थोड़ा डाइजेस्टेड फूड होता है, अब जो है वो इंटेस्टाइन के छोटे पार्ट में आ जाता है, वहाँ पे इंटेस्टिनल जूसेस निकलती है, हमने देखा ही था। और ये जो सिंप्लीफाई करा है ना हमारे पैंक्रियाज ने यहाँ पे इंटेस्टिनल जूसेस के बारे में, ठीक है। अब हम लोग बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ देखने वाले। उससे पहले मैं इंटेस्टाइन के बारे में आपको एक चीज़ बता, सॉरी पैंक्रियाज के बारे में एक चीज़ बता दूं। पैंक्रियाज का ये तो डाइजेस्टिव रोल हमने देख लिया, उसके अलावा पैंक्रियाज जो है ना उसको डुअल ग्लैंड इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसका एक हार्मोनल रोल भी है। ये सिर्फ जूसेस नहीं रिलीज़ करता है, इसके अलावा जो है पैंक्रिएटिक जूसेस के अलावा हार्मोनल रोल भी होता है इसका, ये हार्मोन रिलीज़ करता है, ठीक है। तीन हार्मोन का इसका काम है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है इंसुलिन। इंसुलिन हार्मोन का आपने नाम सुना होगा। ये इंसुलिन हार्मोन जो है वो, अ, अल्टीमेटली जो हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट होता है ना उसका मेटाबॉलिज्म में मदद करता है, कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म। तो ये हमने देख लिया हार्मोनल रोल और हमने साथ में इसका डाइजेस्टिव रोल भी देख लिया। इस वजह से इंटेस्टाइन को डुअल ऑर्गन कहते हैं, ये वर्ड आप याद रखेंगे। एक मिनट, ये रहा, ये डुअल ऑर्गन बोलते हैं इसको, डुअल रोल है इस वजह से, या मिक्स्ड ऑर्गन भी बोलते हैं, डुअल ऑर्गन या फिर बेटर टर्म होगा मिक्स्ड ऑर्गन, ठीक है। चलो ये देख लिया आपने डुअल ऑर्गन, मिक्स्ड ऑर्गन। अब हमारी बात तो ये हो गई पैंक्रियास के बारे में। चलो अब हम लोग अगर पैंक्रियास ख़त्म करके अब हम absorption in small in small intestine देखेंगे। तो एब्जॉर्प्शन इन स्मॉल इंटेस्टाइन बड़े अच्छे से पढ़ना है और समझ समझ के पढ़ना है। उससे पहले मैं आप लोगों को एक फ़ोटो दिखा दूँ। ये देखो, ये है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन। यहाँ पे ना दो तीन words, villi, lacteal, arteriole, capillary, ठीक है। अब मैं आप लोगों को एक एक चीज़ बताऊंगी। एब्जॉर्प्शन इन स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, जब जो डाइजेस्टेड फूड है वो हमारे पेट में अब जा चुका है, पेट से ये हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंच चुका है, मुंह से स्टार्ट हुआ, पेट में गया, स्मॉल इंटेस्टाइन में। यहाँ पे जो डाइजेस्टेड फूड है वो क्या करेगा, स्मॉल इंटेस्टाइन की ये जो कैपिलरी की बात हम कर रहे हैं, आर्टरी की बात करें, कहीं ना कहीं ये सारी जो कैपिलरी आर्टरी हमारी जो ये चीज़ें होती हैं वो किसका पार्ट होती है, वो पार्ट होती है ब्लड वेसल्स का। तो ये जो ब्लड वेसल्स है, इस ब्लड वेसल्स में अब डाइजेस्टेड फूड आ जाता है। किसकी ब्लड वेसल्स में? इंटेस्टाइन की। तो अब हम लिखते हैं now digested food has come, has now passed, passed into what, into blood vessels of small intestine. Small intestine में आ चुका है स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है, ये हमने देख लिया। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे होता है एब्जॉर्प्शन टेक्स प्लेस, एब्जॉर्ब होता है। डाइजेस्टिव फूड आ गया है, बट अगर एब्जॉर्ब ही नहीं होगा तो क्या क्या फ़ायदा, ठीक है। एब्जॉर्प्शन टेक्स प्लेस, एब्जॉर्प्शन हो जाती है। स्मॉल इंटेस्टाइन में जो विली की मैं बात कर रही थी, अब हम लोग विलाई की बात करते हैं। विलाई, विली, आप लोग कुछ भी बोल सकते हो, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। विलाई की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको विलस दिख रहा है, ये विलाई का आ, ये है, क्या बोलते हैं, देखो ये ना विलाई कुछ नहीं है, विलस, विलस कुछ नहीं है, ये सिंगुलर फॉर्म है। अगर एक विलाई की बात करेंगे तो विलस, तो विलाई जो है, विलाई की अगर हम बात करें तो विलाई बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको फिंगर लाइक आउटग्रोथ बोलते हैं, ठीक है। आप याद रखेंगे फिंगर लाइक आउटग्रोथ, फिंगर की तरह दिखने वाला आउटग्रोथ। और ये मिलेगा कहाँ आपको, ये हमें इंटेस्टाइन की जो है इनर वॉल पे मिलेगा, ठीक है, inner wall of the intestine, inner wall of intestine. अभी अगर कोई भी चीज़ है इंटेस्टाइन में तो उसका कोई ना कोई तो रोल होगा ना। विलाई का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। Villi increases the surface area, क्या इंक्रीज करता है, increases the surface area for digestion, absorption.
Surface area for absorption. अभी आप लोग पूछोगे सरफेस एरिया बढ़ाने बढ़ाने की क्या ज़रूरत हुई मैम, तो मैं बताती हूँ। अगर आप कभी कपड़ा पसारने जाते हो, कपड़ा सुखाने जाते हो, तो अब जब कपड़ा सुखाने जाते हो तो आप देखते हो कि कपड़े अगर सिकुड़े हुए होते तो जल्दी नहीं सूखते। वही अगर आप कपड़ों को फैला दो तो फैलाने के बाद जल्दी सूखते, क्यों? क्योंकि आपने उसका सरफेस एरिया बढ़ा दिया। और जब सरफेस एरिया बढ़ाते हैं ना तो बहुत जल्दी जो है ना, जो भी एक्ट है, जैसे वहाँ पे कपड़े सुखाने के टाइम वहाँ पे इवेपोरेशन फास्ट हो जाता है जब आप एरिया बढ़ा देते हो। वही अगर यहाँ पे एब्जॉर्प्शन की बात हो रही है तो यहाँ पे एब्जॉर्प्शन फास्ट हो जाएगा अगर हम सरफेस एरिया बढ़ा देंगे। तो ये जो विलाई है, अगर हम उसको बात करें तो उसमें network of thin and small blood vessels होती है विलाई के सरफेस पे। ये अगर आप मैम फोटो में देखें, ये अगर विलाई है, ये यही फिंगर लाइक आउटग्रोथ की हम बात करें तो यहाँ आपको नेटवर्क ऑफ ब्लड वेसल्स दिख रहा है ना, नेटवर्क ऑफ ब्लड वेसल्स इसके पास होती है और विलाई में आके डाइजेस्टेड फूड एब्जॉर्ब हो जाता है। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं, पहले हम लोग विलाई का लोकेशन लिख रहे थे, लोकेशन है इसका इनर वॉल और ये इसका पर्पस है विलाई का, ठीक है। हाँ, विलाई हमने देख लिया, विलाई बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी, आप लोग याद रखेंगे। ओके, एक मिनट, चलो मैं इसको ना अच्छे से बॉक्स में डाल देती हूँ, हाँ, ये अपना काम करेगा। ओके, विलाई हमने देख लिया, पर्पस ऑफ एब्जॉर्प्शन देख लिया, ये भी हमने देख लिया कि विलाई के पास होता है हमारा around villi there is a network of, around villi there is a, हम देख पा रहे हैं यहाँ पे, जैसे कि आप देख पा रहे होगे यहाँ पे network of network of blood vessels. चलो ठीक है, अभी जो एब्जॉर्ब सब्सटेंसेस हैं वो ट्रांसपोर्ट हो गया। अब यहाँ पे विलाई पे आके एब्जॉर्ब हो गया ये, अब इनको ट्रांसपोर्ट करना क्यों यहाँ ब्लड वेसल्स है, हर चीज़ का मैंने कहा ना रीज़न होता है बायोलॉजी में। यहाँ पे ब्लड वेसल्स का नेटवर्क इस वजह से होता है ताकि जो एब्जॉर्ब सब्सटेंस आया है, एब्जॉर्ब सब्सटेंस जो है वो हमारे ब्लड वेसल्स में चला जाए। Is transported to what? Is transported to blood vessels. और ब्लड वेसल से ट्रांसपोर्ट होकर के ये चला जाएगा हर बॉडी के पार्ट में, क्योंकि जो ट्रांसपोर्टेशन होती है हमारी बॉडी में, जो मूवमेंट होता है न्यूट्रिएंट का, वो ब्लड के थ्रू होता है और ये ब्लड से पूरे बॉडी पार्ट्स में चला जाता है जहाँ पे उसकी ज़रूरत होती है। इस पूरे प्रोसेस को जहाँ पे जो ट्रांसपोर्ट होता है ब्लड वेसल से टू डिफरेंट ऑर्गन, जहाँ पे ये जो है कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस जैसे कि प्रोटीन वगैरह की ज़रूरत है, इसको हम लोग एसिमिलेशन बोलते हैं। जो हम एसिमिलेशन की बात कर रहे थे ना, this entire process is known as assimilation. तो अगर कभी एग्जाम में दिखे आपको कि एसिमिलेशन में कौन मदद करता है,
तो एसिमिलेशन में मदद करता है हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। एब्जॉर्प्शन एसिमिलेशन दिख जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है, ये एक ही चीज़ है। The food that remains undigested and unabsorbed enters the small intestine. जो अनडाइजेस्टेड होता है या अनएब्जॉर्ब रह जाता है, कुछ चीज़ें तो अब इसमें से नहीं होगी ना एब्जॉर्ब, ठीक है। So the unabsorbed and undigested, ठीक है, अनएब्जॉर्ब्ड और अनडाइजेस्टेड सब्सटेंसेस जो हैं वो अब चली जाएंगी कहाँ, वो चली जाएंगी हमारे, they now reach to large intestine, large intestine में पहुंच जाएगी, ठीक है। फ्लो चार्ट के थ्रू मैं आप लोगों को इसीलिए इस चैप्टर को बता रही हूँ क्योंकि इसमें ना क्या होगा, आप वर्ड बाय वर्ड से बेटर है फ्लो चार्ट देखोगे तो समझ ज़्यादा आएगा, ठीक। अब हम लार्ज इंटेस्टाइन में पहुंच चुके हैं, चलो अब लार्ज इंटेस्टाइन को देखते हैं। ये रहा हमारा लार्ज इंटेस्टाइन, चलो फोटो में दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। जब हम लोग फिगर देखते हैं इंटेस्टाइन की, यहाँ ये रहा, ये जो है ये है लार्ज इंटेस्टाइन, आपको दिख रहा है विजिबली लार्ज है, लार्ज इसीलिए इसको कह रहे हैं, लेंथ की वजह से नहीं। अच्छा, एक चीज़ में ना बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं, लोगों को लगता है लार्ज इंटेस्टाइन का मतलब है लेंथ, लेंथ लार्ज होगी इसलिए लार्ज इंटेस्टाइन। हमने देखा स्मॉल इंटेस्टाइन कितने मीटर का था, 7.5 मीटर का था, लेकिन जब हम लार्ज इंटेस्टाइन की बात करते हैं तो वो सिर्फ 1.5 मीटर का होता है, तो फिर क्यों लार्ज बोलते हैं? वाइड, यहाँ पे हम लोग लार्ज उसकी विड्थ को बोल रहे हैं, चौड़ाई को बोल रहे हैं। यहाँ पे लार्ज इंटेस्टाइन की चौड़ाई जैसा कि आप लोग देख सकते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन से बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर लेंथ की बात करें तो कम है, ठीक है। तो ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए दिमाग में। मैं नहीं चाहती कि मेरे स्टूडेंट्स जो है छोटी-छोटी चीज़ों में कंफ्यूज हो। हम लोग ना ऐसा पढ़ेंगे कि बायोलॉजी ऐसा लगे कि अगर आप किसी से बात करो तो ये सारे फैक्ट्स उनके सामने बोल देना, तो वो भी ऐसे हो जाएंगे, अरे हाँ हमने तो कभी सोचा ही नहीं। और यही फैक्ट पे अल्टीमेटली क्वेश्चन बनाता है यूपीएससी, बीपीएससी, ये सारे, ये सारे फैक्ट्स होते हैं, एग्जाम कैचिंग फैक्ट्स होते हैं। तो चलिए मैं अब आप लोगों को ये बता रही थी, हमने लार्ज इंटेस्टाइन देख लिया, ये वाइडर होता है बट शॉर्टर होता है than small intestine, and shorter than small intestine, small intestine से छोटा है। और फिर इस वजह से हम इसकी लेंथ देख लेते हैं, इसकी लेंथ जो है वो है अराउंड 1.5 मीटर, ये लेंथ है इसकी, ठीक है। हमने फोटो में देख लिया ये कैसा दिख रहा था। इसका फंक्शन क्या है, वाटर और कुछ सॉल्ट जो अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल में रह जाते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। वहाँ भी डाइजेस्ट एब्जॉर्प्शन हो रहा है, यहाँ भी एब्जॉर्प्शन हो रहा है, तो लार्ज इंटेस्टाइन में अंतर क्या है, फ़र्क तो होगा ना, तभी तो बॉडी में है। फ़र्क ये है कि यहाँ पे एब्जॉर्प्शन होती है पानी की, absorption of water and some salts, और कुछ सॉल्ट्स का यहाँ पे एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक। और ये सॉल्ट्स किससे निकलती हैं, फ्रॉम अनडाइजेस्टेड, जो फूड आया था ना यहाँ पे अनडाइजेस्टेड फूड, अनडाइजेस्टेड फूड नहीं बोलेंगे यहाँ पे, चलो फूड ही बोलते हैं, अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल जो यहाँ पे आया था उससे हमने एब्जॉर्ब कर लिया पानी और सॉल्ट को, या फिर मिनरल भी कह सकते हैं, सॉल्ट मिनरल्स ही होती हैं, ठीक। अब ये जो रिमेनिंग वेस्ट है, अब इसके बाद भी कुछ बच जाएगा तो वो होगा वेस्ट, इसके बाद जो चीज़ बचेगी वो होगी वेस्ट प्रोडक्ट।
अभी जो है remaining waste product will pass on, remaining waste passes, passes on to what, passes on to rectum, rectum में चला जाता है, ठीक। रेक्टम में पहुंचने के बाद वो सेमी सॉलिड फीसेस बन जाता है, एक्सक्रीटा, ठीक है। चलो फोटो बनाते हैं, semi solid faeces, semi solid faeces बन जाता है। और फिर इसको एनस जो है वो, एनस जो है वो टाइम टू टाइम रिमूव कर सक, कर देता है। एनस से रिमूवल होता है टाइम टू टाइम, ठीक है। एनस में भी ना टाइम होते हैं क्योंकि एनस में कुछ मसल्स होते हैं जो हेल्प करती हैं रिमूवल में। तो इस तरह से हमने लार्ज इंटेस्टाइन देख लिया, हम डाइजेशन में लार्ज इंटेस्टाइन में पहुंच चुके हैं, हमने वहाँ तक डाइजेशन करवा लिया। और फिर इजेशन, ये जो रिमूवल है, इस, इस रिमूवल का एक टर्म है, इस रिमूवल को हम लोग कहते हैं इजेशन। तो यहाँ हो गया इजेशन आपके लिए इम्पोर्टेंट, ठीक है। चलो इजेशन भी हमने देख लिया, हमने एसिमिलेशन भी देख लिया था, इजेशन, एसिमिलेशन, डाइजेशन। अब हम लोग पहुंच गए हैं, हमने पूरा ह्यूमन का डाइजेशन देख लिया, डाइजेस्टिव सिस्टम इंटरेस्टिंग था, आप लोग को बड़े अच्छे से समझ में आएगा, एक बार और अच्छे से सुन लेना तो चीज़ें क्लियर हो जाएगी। अब हम लोग डाइजेशन देखते हैं ग्रास ईटिंग एनिमल में, जैसे गाय में। चलो एक फ़ोटो के थ्रू मैं दिखाती हूँ। जो घास, ग्रास की, सॉरी, ये जो ग्रास ईटिंग एनिमल्स की स्टमक होती है उसमें चार पार्ट होते हैं, उनका फोर चैम्बर्ड स्टमक होता है। हमारे स्टमक में ऐसा कोई चैम्बर नहीं था, बट इनके स्टमक में चैम्बर होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो ग्रास ईटिंग एनिमल्स होती हैं वो ग्रास जो खाती हैं उसमें सेल्यूलोज होता है। हम लोग तो कार्बोहाइड्रेट वगैरह लेते हैं, सेल्यूलोज एक ऐसा सब्सटेंस होता है ना जो बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, उसको तोड़ने में बड़ी दिक्कत पड़ती है। और इसी कॉम्प्लेक्सिटी के, कॉम्प्लेक्सिटी के वजह से जो ग्रास ईटिंग एनिमल होते हैं, जो गाय घास वास खाती हैं, उन लोगों में फोर चैम्बर स्टमक होता है, मैंने बता दिया। Grass eating animal such as cow, buffalo quickly swallow the grass and store it in the stomach called rumen. ये देखो रूमेन यहाँ पे स्टोर कर लेता है। फिर क्या होता है कि फूड वहाँ पे पार्टली डाइजेस्टेड होता है, आधा डाइजेस्टेड ही रहता है, उसको कर्ड बोलते हैं। और जैसे यहाँ पे आधा डाइजेस्टेड, ये वापस ऊपर लेके आती हैं उसको, और वापस लाके फिर उसको चबाती हैं और फिर वापस लेके बॉडी में जाती हैं। इस प्रोसेस को रूमिनेशन कहते हैं। कर्ड और रूमिनेशन, ये दो टर्म आपको याद रखनी है। कर्ड का मतलब हुआ जो आधा पचा हुआ खाना है गाय के पेट में, र्यूमन में, और र्यूमिनेशन का मतलब वही आधा पचा हुआ खाना को ऊपर लाके चिबाने की प्रोसेस, उसको र्यूमिनेशन बोल रहे हैं, ठीक है। और जो एनिमल ऐसा करते हैं उनको र्यूमिनेंट बोलते हैं। तो जब एग्जाम में अगर कहीं पे दिख जाए कि र्यूमिनेंट जो है वो क्या करते हैं, र्यूमिनेंट कुछ नहीं है, वो ग्रास ईटिंग एनिमल जो ये प्रोसेस करते हैं, रूमिनेशन का प्रोसेस करते हैं, उनको र्यूमिनेंट बोलते हैं। तो ये आप लोग याद रखेंगे, ठीक।
रूमिनेशन दिखते ही मेरे स्टूडेंट्स को याद आना चाहिए गाय भैंस वगैरह। चलो अब हम लोग बात कर रहे हैं ग्रास की। तो हम, मैंने आप लोगों को ऐसे भी बताया था कि सेल्यूलोज होता है, एक टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट होता है, कैटल डियर वगैरह ऐसा करते हैं। बैक्टीरिया जो रूमन में प्रेजेंट होता है ना, वो डाइजेस्ट करवाता है सेल्यूलोज को। तो ये सेल्यूलोज क्योंकि इतना ट्रिकी सा सब्सटेंस है सेल्यूलोज, इस वजह से एक बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है इनकी रूमन में और ये हेल्प करता है इसकी डाइजेशन में। अभी जो एनिमल्स है ना, जैसे कि हॉर्स, रैबिट वगैरह, उनमें एक बड़ा सा सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है, मतलब बोरानुमा स्ट्रक्चर, इसको सीकम बोलते हैं, जो इसोफेगस और स्मॉल इंटेस्टाइन के पास होता है। और सेल्यूलोज जो फूड का डाइजेस्टेड होता है वो यहाँ पे आता है। लेकिन ह्यूमंस जो है ना, हम लोग हैं, हम लोग सेल्यूलोज नहीं डाइजेस्ट कर सकते, क्योंकि हमारे पास क्यों नहीं कर सकते, ये भी क्वेश्चन आपको दिखेगा कि why humans can not digest cellulose, because we don't have bacteria. Humans don't have cellulose digesting bacteria. Cellulose, इसीलिए हम लोग को घास खाते नहीं देखा आपने, सेल्यूलोज डाइजेस्टिंग बैक्टीरिया, इसीलिए हम घास नहीं खा पाते, नहीं तो हमारे घास भी खा रहे होते। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अमीबा को। अब हम लोग अमीबा, अब हम लोग ह्यूमन से आगे बढ़ चुके हैं डाइजेशन में। Feeding and digestion in amoeba की बात की जाए तो अमीबा जो होता है वो भी एक एनिमल है। अमीबा एक छोटा सा स्मॉल ऑर्गेनिज्म है, इसके पास मुंह या डाइजेस्टिव सिस्टम कुछ नहीं होता, तो फिर डाइजेशन कैसे करता है? बड़ा इंटरेस्टिंग है इसका डाइजेशन, जब कुछ भी नहीं है तो कुछ तो होगा। ये है अमीबा, ऐसा सा दिखता है। अभी इससे ऑर्गेनिज्म में आप क्या एक्सपेक्ट करोगे कि इसके पास पेट होगा, तो खुद में बॉडी भी नहीं है इसकी। तो जब हम अमीबा, अमीबा की बात करते हैं तो अमीबा जो है वो माइक्रोस्कोपिक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, एकदम छोटे साइज के हैं, माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं इसलिए माइक्रोस्कोपिक बोलते हैं। और सिंगल सेल, एक सेल, तो सोचो कितना छोटा होगा। और आपको मिलेगा कहाँ? तालाब के पानी में। इसके पास एक सेल मेम्ब्रेन होता है, एक छोटा सा न्यूक्लियस होता है और एक वैक्यूल होता है। यहाँ इसके वैक्यूल का बहुत बड़ा रोल है इसके साइटोप्लाज्म में। ये क्या करता है, जैसे ही अमीबा दिखे तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए सूडोपोडिया। ठीक है, अमीबा में सूडोपोडिया निकालता है। सूडोपोडिया जो एक फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है। ह्यूमन में फिंगर लाइक प्रोजेक्शन क्या थी? विलाई। अमीबा में फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है, उसको सूडोपोडिया बोलते हैं। या फिर सूडोपोडिया का अगर मतलब बोलें तो सूडो मतलब होता है फॉल्स और पोडिया का मतलब होता है फीट, यानी कि फॉल्स फीट। इस वर्ड को से ही आप जान सकते हो। सूडो कहीं भी दिखे ना, तो सूडो अगर किसी जगह भी दिखे तो आप याद रखेंगे सूडो का मतलब होता है फॉल्स। ठीक है, फेक, फॉल्स जो भी है। तो फॉल्स फीट होता है ये मूवमेंट, इसीलिए फॉल्स फीट होता है क्योंकि पैरों का क्या यूज़ होता है चलने के लिए ना, बट इनमें पैरों का यूज़ होता है फूड को कैप्चर करने के लिए और डाइजेस्ट करने के लिए। अमीबा जो होता है वो क्या करता है, माइक्रोस्कोपिक खुद इतना छोटा है तो इस वजह से ये माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स पे फीड करता है और ये सूडोपोडिया को बाहर फेंकता है। जैसे ही सूडोपोडिया, यहाँ देखो फोटो में, ये रहा इसका सूडोपोडिया, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, इसने बाहर फेंका, ये इसका फूड पार्टिकल था, इसने कैप्चर कर लिया क्योंकि इसके सूडोपोडिया का यही काम है, इसने फूड को यहाँ कैप्चर कर लिया, बॉडी में ले लिया। बॉडी में लेने के बाद यहाँ पे इसके फूड वैक्यूल होता है, फूड वहाँ पे जाके ट्रैप हो जाता है, फंस जाता है। जैसे ही वहाँ पे फंस जाता है तो फिर बॉडी से ये लोग डाइजेस्टिव जूसेस निकालती है, जो गोले गोले हैं ना, ये डाइजेस्टिव जूसेस हैं, इसकी फूड वैक्यूल से निकलती है। और ये डाइजेस्टिव जूसेस जैसे हमारे बॉडी में भी थी, इसमें भी ये डाइजेस्टिव जूस है, वो क्या करती है, ब्रेक डाउन कर देती है इसको सिंपल सब्सटेंसेस में, और ग्रेजुअली इसमें भी खाना एब्जॉर्ब हो जाता है और फिर जो बच जाता है ये भी एक्सपेल कर देता है, ठीक है। एक्सपल्शन का भी सेम प्रोसेस है, वैक्यूल से बाहर निकल जाता है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग था क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं था, तो हमने सूडोपोडिया देखा, हमने इसमें फूड वैक्यूल देखा। मैं इसको अंडरलाइन करती हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट, और स्टार भी मार्क कर देती हूँ आप लोगों के लिए। चलिए, ये एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ थी, हमने अमीबा का देख लिया। अब कुछ ना एक्स्ट्रा फैक्ट इस NCERT में दिए हुए हैं, बट उससे पहले हम लोग देख लेते हैं हमने क्या क्या कवर कर लिया है। हमने कवर कर लिया फूड पाइप इसोफेगस की बात हमने की थी। फूड पाइप इसोफेगस की हमने ये बात की थी, फूड पाइप कुछ नहीं, खाना यहाँ से जाता है और ये पेट में जाने का जो रास्ता है उसी को फूड पाइप बोलते हैं। उसके बाद हमने स्टमक देख लिया था, हमने स्टमक की इनर लाइनिंग म्यूकस वगैरह देख लिया था, हमने स्मॉल इंटेस्टाइन देख लिया, 7.5 मीटर लॉन्ग है। हमने देख लिया था कि बाइल वगैरह जो है वो लार्जेस्ट ग्लैंड लिवर से निकलती है, फैट के डाइजेशन में काम करती है। अब हम लोग एक चीज़ देखते हैं, ठीक है, जो कि मैंने एंड में भी आप लोगों को एक्स्ट्रा फैक्ट में बताना है। चलिए मैं यहीं पे बता देती हूँ आप लोगों को। जो स्टमक का जो ये है, क्या बोलते हैं, डिस्कवरी हुआ था, वो विलियम ब्यूटमोंट ने किया था। विलियम ब्यूटमोंट ने स्टमक की डिस्कवरी की थी 1822 में। आप सोच सकते हैं कितना पुराना है ये, 1822 में। NCERT के फिगर में अगर आप जाओगे 2.8 में, पेज नंबर 16 में, तो आप देखोगे कि स्टमक डिस्कवर हुआ था एक बड़े ही अजीब से एक्सीडेंट की वजह से। एक आदमी था जिसका नाम था एलेक्सिस सेंट मार्टिन, उसको ना गोली लग गई थी और बुलेट इतनी ज़्यादा उसके चेस्ट वॉल को डैमेज कर चुकी थी कि उसने उसके पेट तक एक होल बना दिया था। और इस वजह से वहाँ पे एक डॉक्टर थे जिसका नाम था विलियम ब्यूटमोंट। डॉक्टर ने पेशेंट को तो सेव कर लिया बट वो होल को प्रॉपरली बंद नहीं कर पाया और उन्होंने उसमें बैंडेज लगा के छोड़ दिया। ब्यूटमोंट ने क्या किया, इसको एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी वो मान गया। उसको लगा कि भाई अब इसके पेट तक दिख सकता है, तो उसने इस होल के थ्रू उसके पेट के अंदर बहुत सारी ऑब्जर्वेशन देखी। उसने देखा किस तरह से फूड वहाँ पे चर्न हो रहा है, मतलब चर्निंग का मतलब होता है कि पेट में जा कर के दही को देखा आपने कैसे मट्ठा बनाते हैं तो वो इधर से उधर हाथ से करते रहते हैं, वही चर्निंग है, मिलाना। चर्न हो रहा है, किस तरह से फ्लूइड जो है वो डाइजेस्ट कर रही है फूड को, उसने ये सब कुछ देखा। और फिर उसने end of the stomach open, उसने ये भी देखा कि इंटेस्टाइन में होता है। और इतने स्ट्रेन से एक्सीडेंट की वजह से, एक गोली की वजह से जो है ब्यूटमेंट को स्टमक के बारे में पता चल गया। तो बड़ी इंटरेस्टिंग सी ये कहानी है। तो हम लोग विलियम ब्यूटमेंट का नाम याद रखेंगे, वो डॉक्टर थे, उन्होंने होल का फ़ायदा उठाया। उसके अलावा हमने स्टारफिश का स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को बताया था किस तरह से वो अपना पेट बाहर निकाल लेता है और फिर खाने को उसके अंदर ला के फिर पेट वापस ले आता है। बड़ा इंटरेस्टिंग है ये एनिमल किंगडम। फिर हम लोग बात करेंगे डायरिया के बारे में। डायरिया एक ऐसी डिजीज़ है जिसमें आप अगर इन्फेक्टेड फूड खाओगे ना फूड पॉइजनिंग वगैरह हो जाती है, लूज मोशन वगैरह हो जाता है, उसी को डायरिया बोलते हैं। हमने absorption in small intestine villi देख लिया, हमने लार्ज इंटेस्टाइन देख लिया, फिर हम ग्रास ईटिंग एनिमल्स का डाइजेशन देख लिया, फिर हम डायरिया की बात कर रहे थे कि डायरिया जो है वो इन्फेक्शन हो जाता है, फूड पॉइजनिंग, इनडाइजेशन इंडिया में बहुत कॉमन है डायरिया, स्पेशली बच्चों में, क्योंकि खाना ना उतने अच्छे से क्लीन नहीं होता है और इसमें जो है स्टूल वाटरी स्टूल यानी कि लूज मोशंस हो जाती हैं, ठीक है। अगर किसी को डायरिया हो गया तो उसको नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि डायरिया में सबसे ज़्यादा लॉस होता है वाटर और सॉल्ट का, पानी ही निकल जाता है बॉडी से, और इस वजह से उनको ओ आर एस देने की ज़रूरत है, ओरल रिहाइड्रेटिंग सोल्यूशन, ठीक है। ये मैं यहाँ पे आपको लिख देती हूँ। लॉस हो जाता है किसका, what fluid, water और मिनरल का, और अगर बॉडी से वाटर और मिनरल निकल गया, एक मैं फैक्ट आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग चार दिन खाना नहीं खाओगे ना तो भी you will survive, लेकिन अगर आप पानी त्याग दोगे तो you will die. ये एक फैक्ट होता है, वाटर बहुत ज़रूरी है बॉडी के लिए। तो लॉस हो जाता है वाटर और मिनरल का, इस वजह से ओ आर एस देने के लिए कहा जाता है, oral rehydration solution, oral rehydration solution, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। इसी वजह से ओ आर एस दिया जाता है ताकि वो फ्लूइड वगैरह रिप्लेस हो जाए बॉडी में, और छोटे बच्चों में थोड़ा ज़्यादा होता है। वाटरी स्टूल इसमें पास होता है, और ये हमने ये देख लिया, वाटरी स्टूल पास होता है, बहुत ज़्यादा रिमूवल हो जाता है। इस तरह से हमने पूरा ये डाइजेशन का चैप्टर कंप्लीट कर लिया। हमने आ, सारी चीज़ें देख ली, फीडिंग इन अमीबा, ये रूमिनेंट वाला, ये चार, ये अमीबा देख लिया हमने, ठीक है। अब आप लोगों को फूड वैक्यूल देख लिया हमने, ये सारे कीवर्ड्स कर लिए, सारे कीवर्ड्स। विद दिस हमने ये चैप्टर कंप्लीट कर लिया। आप लोगों को पता है अब हम क्या करते हैं, अब हम करते हैं प्रैक्टिस, क्योंकि ये क्लास बिना प्रैक्टिस के नहीं होगी। जो पढ़ा है वो चेक भी तो करें कि सही पढ़ा है कि नहीं। चलो प्रैक्टिस करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि which of the following gland produces insulin. मैंने आप लोगों को बताया ना, वो एक मिक्स ग्लैंड है, वो इंसुलिन भी प्रेजेंट प्रोड्यूस करता है, pancreas. Very good. In human system insulin controls the metabolism of, मैंने अभी आप लोगों को बता बातों में बताया था कि इंसुलिन कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म में मदद करता है, ठीक है। उसके बाद the sensitive area of human tongue to bitterness. Photo दिखाई थी ना मैंने आप लोगों को बिटर टंग की, चलो मैं वापस एक बार दिखा देती हूँ तो और अच्छे से याद हो जाएगा आपको। ये रहा टंग, बिटरनेस कहाँ दिख रही है आपको, यहाँ अंदर की तरफ। तो चलो अब हम लोग यहाँ पे आंसर ऑप्शंस देखते हैं, क्या ऑप्शन, टिप पे, मिडिल पार्ट पे, पोस्टीरियर पार्ट पे, एज पे, कहाँ? तो आंसर होगा इसका पोस्टीरियर पार्ट। पीछे वाले पार्ट में हमने देखा था ना, पीछा, पीछे को कहते हैं पोस्टीरियर, आगे को कहते हैं एंटीरियर। देखो टंग इज आंसर सी एस का, tongue is a freely movable muscular organ, freely move करता है, मस्कुलर ऑर्गन है तो हमने देखा ही है। टंग के बारे में ये कुछ एक्स्ट्रा BCW बिट्स है तर्कश की, पैपिले होता है इसमें छोटा छोटा ये, और taste of sensation of flavour जो है हमारे माउथ में होता है, स्वीट सॉल्टी बिटर। चलो मैं इन्हें एक आप लोगों को एक्स्ट्रा पॉइंट बता देती हूँ। ये जो स्पाइसीनेस होती है ना, जो मिर्ची खा के फील होती है हमें स्पाइसीनेस, Spiciness is not a sensation जो हमारे स्टमक को, ये कोई टेस्ट बड नहीं होता है, नॉट अ सेंसेशन और अ टेस्ट, इट इज़ रैदर, ये जो है वो बर्निंग होती है बस हमारे बॉडी में, हमारे सॉरी माउथ में, but it's not a taste, it's not a taste, okay. याद रखेंगे आप लोग, जो मिर्ची लगती है वो बस बर्निंग होती है, burning on our tongue, tongue पे बर्निंग हो रही होती है, बस यही चीज़ है। तो हमने ये पूरा देख लिया। उसके बाद आ, मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन दे देती हूँ ताकि आप लोग अच्छे से इस, ये चैप्टर ना बहुत ही इंपॉर्टेंट इस सेंस में है कि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। अब मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन दे रही हूँ। क्वेश्चन ऐसा है कि if bile duct is removed which nutrient won't get digested? Option A carbohydrate, option B protein, option, option C fat, या option D none of the above. आप लोग कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का मेंशन करेंगे। This is a practice question, ठीक है, इसको प्रैक्टिस क्वेश्चन रखेंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चन का आंसर देंगे। उसके अलावा भी जो जो क्वेश्चंस मैंने आप लोगों से थ्रू आउट दिस सेशन पूछा है वो आप लोग बताएंगे कमेंट सेक्शन में, मुझे भी फील होगा कि आप लोगों ने पढ़ा है। It gives a certain sense of pleasure as a teacher and I hope आप लोग पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। और विद दिस आई कंक्लूड, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और भी हम लोग अच्छे से बायोलॉजी समझते हैं।